तो Hello Dosto, आज मैं बनाने जा रही हूँ Macroni, जो मैं बनाऊँगी चटपटे देसी और विदेशी style में। यहाँ पर मैंने टॉप्स की Macroni ली है, आप चाहे कोई सी भी ले सकते हैं। तो Hello Dosto, welcome back in my channel with Anulekha. Channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलते हैं, यहाँ मैंने लिया एक पतीला। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी पानी। ये देखिए, इतना मैंने पानी लिया है। आपको जितनी Macroni बनानी है उसी के हिसाब से आप पानी लीजिएगा। ये मैंने इसे गैस में रख दिया है, ये देखिए। अब मैं इसमें हल्का सा इसे कुनकुना होने दूंगी और अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी हमारे नमक। मैंने आधा चम्मच नमक लिया है, ये मैंने आधा चम्मच नमक ऐड कर दिया। अब मैं इसमें आधा चम्मच ऑयल ऐड कर दूंगी। ये मैंने एक कटोरी Macroni ली है यहाँ पर, जो मैंने ऐड कर दी है हमारे कुनकुने नमक और तेल वाले पानी में। अब मैं इसे पकने दूंगी। आप नमक और तेल की क्वांटिटी, ऑयल की, पानी की, ये आपके Macroni के अकॉर्डिंग लीजिएगा दोस्तों। तो मैंने यहाँ एक कटोरी लेना था तो मैंने इतना लिया है। ये देखिए, अब यहाँ देखिए, अब मैं इसे पकने दूंगी। ये देखिए मेरा हो चुका है। ये मैंने 5 मिनट के बाद आपको बताया है, 5 मिनट तक हमें पकाना है। ये देखिए, अब मेरी Macroni अच्छे से पक चुकी है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी ठंडा पानी। ये देखिए, ठंडा पानी मैंने ऐड करना है कि ये और अच्छे से डिप हो जाए और इसे मैं 5 मिनट के लिए छोड़ दूंगी। तो अब मैं लेती हूँ एक कढ़ाई और इसमें मैंने ऑयल लिया है। अब मैं इसमें डालूँगी मस्टर्ड सीड, माने राई के दाने। ये पटक गए हैं। अब मैंने इसमें प्याज डाल दिया है, 2 बड़े कटे हुए, छोटे छोटे कटे हुए प्याज डाल दिया मैंने। ये देखिए, अब इसे अच्छे से भून लेंगे हम। ये देखिए, अब मैं इसमें ऐड किया है मैंने चॉप्ड किए हुए 2 हरी मिर्च। ये हरी मिर्च मैंने ऐड कर दिया है, इसे भी अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए, अब इसे हमें प्याज को जलाना नहीं है दोस्तों, इसे बस इतना हल्का हल्का ही भूनना है। मैं इसमें ऐड कर दूंगी हमारे टमाटर, 2 बड़े कटे हुए छोटे छोटे टमाटर मैंने ऐड कर दिया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी नमक। नमक मैंने 1 पिंच ऐड करना है क्योंकि मैं ऑलरेडी इसमें नमक, Macroni में नमक डाल चुकी हूँ और हम सोया सॉस भी डालेंगे, इसीलिए नमक 1 पिंच, हल्दी मैंने 1/4 और लाल मिर्च लेना है आधा चम्मच और मैं कोरिएंडर पाउडर 1/4 टीस्पून मैंने ले लिया है। अब इन सबको मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी। ये देखिए, मिर्ची भी आप देख कर लीजिएगा क्योंकि हमने हरी मिर्च भी डाला है, तो आपको जैसा तीखा पसंद है तो आप उसे ज़्यादा भी ले सकते हैं लाल मिर्च को। अब ये देखिए, मेरा तेल देखिए छोड़ दिया, मीन्स मसाले पक गए हैं। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी हमारे चॉप्ड किए हुए हरा धनिया। ये देखिए, ये मैंने ऐड कर दिया है। ये देखिए कितना सुंदर कलर आ गया है। ये देखिए अब मैं ऐड कर दूँगी Macroni. ये Macroni को मैंने पानी इसका निकाल दिया पूरा और ये देखिए ये Macroni मैंने ऐड कर दी। अब अच्छे से चला दूँगी। अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी हमारे सोया सॉस। 2 चम्मच में सोया सॉस ऐड कर दूँगी। ये देखिए 2 चम्मच लेना है आपको। और ऐड कर देंगे हम इसमें थोड़ा सा टमाटो सॉस, थोड़ा सा मीन्स 1/2 टीस्पून आप इसमें टमाटो सॉस ऐड कर दीजिएगा। तो ये अच्छे से मैं मिक्स कर दूँगी। ये देखिए गैस की फ्लेम को हाई करके आप अच्छे से जल्दी जल्दी से मिक्स कर लीजिएगा। ये देखिए कितना सुंदर कलर आ गया है। ये मेरी Macroni यहाँ पर रेडी होने लगी है और लगभग हो चुकी है। ये देखिए ये बहुत टेस्टी Macroni बनती है दोस्तों, देसी और विदेशी स्टाइल में। ये मेरे बेटे को बहुत पसंद है, आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। ये मेरी Macroni रेडी है, मैंने गैस बंद कर दिया है। अब मैं इस प्लेट में निकाल लूँगी। ये देखिए अब रेडी है मेरी Macroni खाने के लिए। तो ज़रूर बनाइएगा, कमेंट्स करके ज़रूर लिखिएगा।